नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका YouTube channel AB tech में। दोस्तों दो बड़ी अपडेट निकल के आ रही हैं। पहली अपडेट है एलटी ग्रेड नियुक्ति को लेकर के और दूसरी अपडेट है यूपीपीएससी परिणाम को लेकर के। सबसे पहले बात करेंगे एलटी ग्रेड नियुक्ति को लेकर के। दोस्तों आप सभी लोग एलटी ग्रेड नियुक्ति का इंतजार कर रहे हैं। तेरह विषयों की आप लोग जानते ही हैं, सारा प्रोसेस हो चुका है, सारा काम हो चुका है, सिर्फ नियुक्ति का इंतजार है। दोस्तों अब नियुक्ति के लिए थोड़ा सा आपको इंतजार इसमें और करना पड़ सकता है, क्योंकि शिक्षा निदेशालय ने मार्कशीट सत्यापन का कार्यक्रम शुरू करवा दिया है। दिखाते हैं आपको इसकी पूरी अपडेट। दोस्तों यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं उन्नीस जून चार बज के उनतालीस मिनट की अपडेट है और लिखा है एलटी ग्रेड चयनितों की मार्कशीट का सत्यापन शुरू। दोस्तों वैसे तो मार्कशीट का सत्यापन होता है ये ज्वाइनिंग के बाद होता है, लेकिन इस बार एलटी ग्रेड शिक्षक भर्ती में ये जिस तरह की धांधली होती देख सभी प्रकार के शिक्षक भर्तियों मिल रही उसको देखते हुए यहाँ पर लोक सेवा आयोग ने पहले ही सुझाव दिया था कि इनकी मार्कशीट का सत्यापन करवाया जाए। तो शिक्षा निदेशालय ने इसे सरकार से अनुमति मांगी, अनुमति मिल गई है और अब मार्कशीट का सत्यापन शुरू करा दिया गया है। अब दोस्तों यहाँ पर जाहिर सी बात है कि अभी आपको नियुक्ति के लिए थोड़ा सा इंतज़ार और करना पड़ेगा, क्योंकि जब तक पूरा सत्यापन कार्यक्रम हो नहीं जाएगा, सभी अभ्यर्थियों का मार्कशीट सत्यापित हो नहीं जाएगी, तब तक आपको नियुक्ति पत्र शायद नहीं दिए जाएंगे, क्योंकि नियुक्ति पत्र एक ही साथ दिए जाएंगे, ऐसा मुझे अनुमान मेरा लग रहा है। ठीक है, तो यहाँ पर क्या अपडेट है वो देख लीजिए। लिखा है माध्यमिक शिक्षा निदेशालय कार्यालय ने एलटी ग्रेड शिक्षक भर्ती के चयनित अभ्यर्थियों की मार्कशीट का सत्यापन शुरू करा दिया है। कई अभ्यर्थियों के शैक्षिक अभिलेखों के नाम, पिता के नाम, माता के नाम में त्रुटि अथवा भिन्नता पाई गई है। ठीक है, तो दोस्तों अगर आप भी ऐसे अभ्यर्थी हैं जिन्होंने नाम, पिता के नाम, इन सब चीज़ों में गलतियां की हैं, तो आपके लिए ये वीडियो बहुत ही स्पेशल होने वाला है। क्या करना है आपको मैं अभी आपको इसी वीडियो में बताऊंगा। अगर आप ये सारी चीज़ें नहीं करेंगे तो जाहिर सी बात है दोस्तों आप यहाँ से बाहर भी कर सक किया जा सकता है आपको। ठीक है, अब देखिए आगे लिखा है ऐसे अभ्यर्थियों से कहा गया है कि वे संबंधित बोर्ड या विश्वविद्यालय से अंक पत्र शुद्ध करा करके उसे पंद्रह दिनों के भीतर अपर शिक्षा निदेशक राजकीय शिक्षा निदेशालय में पंद्रह दिनों के भीतर उपलब्ध करा दीजिए। एलटी ग्रेड शिक्षक भर्ती के तहत पंद्रह विषयों में से दस हज़ार सात सौ अड़सठ पदों पर भर्ती आई थी, जिसकी परीक्षा उनतीस जुलाई दो हज़ार अठारह को हुई थी। तो दोस्तों अगर आपने गलतियां की है तो आपको एक काम करना पड़ेगा, इसमें कोई भी आपको मतलब सहूलियत नहीं दी जाएगी। आपको अपनी यूनिवर्सिटी में, अपने बोर्ड में जा कर के आपको संशोधन करवाना पड़ेगा।
आपको बता दें कि बहुत से ऐसे छात्र हैं जिन्होंने डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के टाइम एक एफिडेविट दिया था, हलफनामा दिया था कि हमारी ये गलतियां हैं, तो उन्हीं सब त्रुटियों को देखते हुए लोक सेवा आयोग ने डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कर लिया था और सारे जो चीज़ें हैं वो शिक्षा निदेशालय को भेज दिया। अब शिक्षा निदेशालय में ये चीज़ें बारीकी से मॉनिटर की जा रही हैं। अगर आपकी ऐसी गलती है तो आपको पंद्रह दिन का टाइम दिया गया है, ठीक है। पंद्रह दिन के अंदर आप लोग अपने अपने बोर्ड से, अपने अपने यूनिवर्सिटी से जिसमें भी गलतियाँ हो उसको सुधरा करके आप लोग, जैसा मैंने अभी बताया पीछे कि यहाँ पर आप लोग वहाँ पर जा कर के अपना जमा करें। तो आप लोग ये बिल्कुल भी मत सोचिएगा कि हमने हलफनामा शपथ पत्र दे दिया तो हमारा काम हो गया। आपको जो भी गलतियां हैं उनको सही करवाना पड़ेगा। यहाँ पर लिखा है किन अभ्यर्थियों को छूट रहेगी, तो लिखा है कि सारी जो आपकी डिटेल्स होनी चाहिए वो हाई स्कूल के प्रमाण पत्र में जो अंकित है वही सभी में होना चाहिए। जो हाई स्कूल में आपका नाम है, डेट ऑफ बर्थ है, पिता का नाम है, माता का नाम है, वही सारी चीज़ें इंटर, ग्रेजुएशन, बीएड, ये सारी चीज़ों में सेम ही आपके पास डिटेल्स होनी चाहिए। लेकिन इन महिलाओं को छूट दी गई है जिनका जिनकी शादी होने के बाद उनका अगर सरनेम बदल गया है तो इसमें परिवर्तन कराने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। जैसे मान लीजिए कोई महिला है, शुरुआत में उसका टाइटल अलग है, शादी से पहले टाइटल अलग है, लेकिन शादी के बाद जो टाइटल होता है हस्बैंड का लग जाता है। तो अगर टाइटल चेंज हो गया है तो मार्कशीट में कोई भी दिक्कत नहीं, बाकी अगर कोई भी दिक्कत है तो आपको यहाँ पर सारी चीज़ें सही करवाना पड़ेगा। नीचे यहाँ पर लिखा है, मैं आपको दिखा देता हूँ कि उसे संबंधित बोर्ड से शुद्ध करा करके स्वप्रमाणित छायाप्रति पंद्रह दिन के अंदर कार्यालय में उपलब्ध करा दें। निर्धारित अवधि के अंदर संशोधित अंकपत्र या प्रमाण पत्र की छायाप्रति अगर प्राप्त नहीं होती है और नियुक्ति प्रक्रिया में बाधा आती है तो इसकी समस्त जिम्मेदारी संबंधित अभ्यर्थी की होगी। तो I think सारी चीज़ें आप लोग समझ चुके होंगे। अब दूसरे की अपडेट की बात कर लेते हैं। लोक सेवा आयोग से सहायक कुल सचिव भर्ती का लिखित परीक्षा का परिणाम जारी कर दिया गया। तिहत्तर अभ्यर्थी इसमें सफल घोषित किए गए हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि तिहत्तर अभ्यर्थियों को साक्षात्कार के लिए बुलाया गया है। शुक्रवार को सहायक कुल सचिव की लिखित परीक्षा का परिणाम बोर्ड ने जारी कर दिया है। ये वो प्रेस विज्ञप्ति है उन्नीस जून दो हज़ार बीस की, और यहाँ पर नोटिस में लिखा है सारी चीज़ें कि सात एवं छः मार्च दो हज़ार उन्नीस को इसकी परीक्षा करवाई गई थी। इसमें कुल मिलाकर के इक्कीस वैकेंसी है और तिहत्तर अभ्यर्थियों के इंटरव्यू के लिए बुलाया गया है। जो जो अभ्यर्थी सेलेक्ट हुए उनका यहाँ पर रोल नंबर भी दिया गया। ये लिस्ट आप लोग आयोग की वेबसाइट से या हमारे टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर सकते हैं। और अंत में छोटी सी अपडेट यूपीपीसीएल भर्ती को लेकर के यूपीपीसीएल में दोस्तों टेक्नीशियन के 600 ज़्यादा पदों पर भर्ती आई हुई है। इसके लिए ऑनलाइन आवेदन जो होंगे एक जुलाई से लेकर के बाईस जुलाई के बीच होंगे। 600 इसमें पद हैं। शैक्षणिक योग्यता की बात करते हैं तो मैथ व साइंस से दसवीं के साथ दसवीं पास होना चाहिए, साथ में इलेक्ट्रिकल या इलेक्ट्रिशियन ट्रेड में आपका एक साल का या दो साल का इसमें सर्टिफिकेट भी होना चाहिए। अठारह से चालीस साल एज है। ज़्यादा जानकारी आपको हमारी website government job centre dot com पर मिल जाएगी, वहां से जाकर के आप लोग ऑनलाइन आवेदन भी कर सकते हैं। तो ये हो गई दोस्तों आज की पूरी डिटेल्स। I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। धन्यवाद।